आपके सामने जो डिवाइस दिखाई दे रहा है, ये एक Motherboard है। क्या है ये? तो Motherboard है। Motherboard मतलब कि मदर मतलब कि मदर, यानी आपकी मदर, और सारे रिलेशन आपके जो है ना वो मदर से होते हैं। ऐसे ही जो भी डिवाइस आप लगाएंगे, एक पेन ड्राइव भी लगाएंगे, वो आपका Motherboard पे ही आके लगना है। आपका सारे के सारे स्लॉट्स जो हैं वो Motherboard पे ही होते हैं। यहाँ पे यूएसबी वगैरह आप देखेंगे तो यहाँ पे serial port, parallel port, USB के सारे पोर्ट्स, स्पीकर वगैरह के पोर्ट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। वैसे ये यूएसबी है, ये PS2 है। पहले माउस कीबोर्ड के पोर्ट ऐसे आते थे, अभी आपको कहीं-कहीं देखने को मिल जाएगा। सब कुछ इसी बोर्ड से लगा हुआ है, इसलिए हम इस बोर्ड को कहते हैं Motherboard. अब Motherboard जो है एक प्लास्टिक का बोर्ड होता है जिस पे सर्किट्स लगी होती हैं। इनमें क्या-क्या होता है तो इनमें आप देखेंगे तो एक छोटा सा ये चिप है, ये है रैम। क्या है? Random access memory. Random access memory जो है वो अलग-अलग वेरिएंट्स में, अलग-अलग साइज़ में अवेलेबल है। तो यहाँ पे रैम देखेंगे तो यहाँ पे रैम लगा हुआ है, आप रैम यहाँ पे लगा सकते हैं। वैसे ये रैम जो है ना इस पीसी का नहीं है, यहाँ पे लगाने के लिए लगा हुआ है। अब रोम भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, तो मैं आपको दिखाता हूँ रोम कहाँ पे है। तो ये जो पोर्शन आप देख रहे हैं ना, और यहाँ पे, तो यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, बायोस। ये बायोस यहाँ पे लिखा हुआ है, यानी ये एक रोम चिप है। क्लियर है? अब यहाँ पे रोम लगा हुआ है, तो यहाँ पे एक सेल लगता है जो आपका डेट एंड टाइम मैनेज करता है। बाकी आप आगे देखेंगे तो यहाँ पे एक फ़ैन लगा हुआ है। ये फ़ैन जो है वो आपके CPU को क्या करता है, हीट होने से रोकता है, गर्म नहीं होने देता है। मैं इसको खोलता हूँ जरा, कैसा है CPU जरा हम देख लें। तो ये जो है CPU मैं इसे टर्न करता हूँ और सारे पिन्स को मैं निकाल देता हूँ, तो ये फ़ैन आपका बाहर आ जाएगा। ये फ़ैन आपका बाहर आ गया। ये है आपका फ़ैन। ये जो है हीट सिंक है, ये गर्मी जो है वो खींच लेता है और गर्मी खींच के ये फ़ैन उस गर्मी को बाहर निकाल देता है। ये CPU को ठंडा करता है। यहाँ पे देखेंगे तो ये CPU लगा हुआ है आपका। अब CPU को मैं यहाँ से ओपन करता हूँ और CPU यहाँ से मैं निकाल देता हूँ। ये जो आपका दिखाई दे रहा है ये भी एक प्रकार का क्या है, CPU है। तो देखिए CPU यहाँ पे आपको दो टाइप को देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पे देखिए दो अलग-अलग CPU हैं। ये पहले CPU बनता था, अब ये थोड़े से पुराने समय का CPU है। अब नए CPU इससे भी ज़्यादा, अ, अच्छे सर्किट्स में आ रहे हैं। तो ये CPU है, इसे यहाँ पे मैं वापस प्लेस कर देता हूँ और आप जो है इसे ऐसे सेट कर सकते हैं जैसे मैं बता रहा हूँ। ये यहाँ पे सेट हो चुका है। ये CPU, अ, इसे यहाँ पे मैंने प्लेस कर दिया। अगेन फ़ैन वगैरह जो भी सेट करना है आपने सेट कर दिया। बाकी ये जो सर्किट्स हैं यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपका पावर केबल वगैरह लगते हैं, फ़ैन को चलाने के लिए केबल जो है वो भी यहाँ पे लगता है। ये सारी चीज़ें यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। ये पूरा का पूरा Motherboard आपके सामने है। ये Motherboard ही हमारे कंप्यूटर को चलाता है, यही CPU है, यहीं पे लगता है, यही पूरे कंप्यूटर को चलाता है। मैं हूं Durgesh Mishra. Share like subscribe जरूर करें। Thanks for watching, bye bye.